दुलहन सा तुमको सजाकर ले जाते, डोली में तुमको बिठाकर ले जाते, वो तो मरने के बाद जरासी भी जान नहीं बसती मेरे दोस्त, वरना अर्थी में भी हम सराव चुपाकर ले जाते हैं दुलहन सा तुमको सजाकर ले जाते, डोली में तुमको बिठाकर ले जाते, वो तो मरने के बाद जरासी भी जान नहीं बसती मेरे दोस्त, वरना अर्थी में भी हम सराव चुपाकर ले जाते हैं फिर चाहे जीना मेरा हराम कर देना, कतल बाजार में सरे आम कर देना अब की बार जब आधार काड अबडेट करवाना तो पिता-पती वाले खाने में मेरा नाम भर देना नाक में नोजरिंग सजा कर रखती है, पलको को लहरो सा उठा कर रखती है कभी-कभी लगाती है वो चांद पर बिंदी, तो कभी आँखों में जहर लगा कर रखती है कैसे कह देता है कोई चांद को दागी, क्या उन्होंने सोला श्रिंगार देखा है क्या कैसे लिख देता है कोई हूबहू सादगी क्या किसी ने तुम्हारे हाथों से हाथों को सेका है क्या और कैसे कर लेते हैं लोग साइरियां हमसे बढ़कर किसी और ने भी तेरा चहरा देखा है क्या कैसे कर लेते हैं लोग साइरियां हमसे बढ़कर किसी और ने भी तेरा चेहरा देखा है क्या और सब कुछ लुटा देता है चाहे प्यार हो या नफरत किसी ने समंदर सा यार देखा है क्या तुम पर मेरी साहिरियां मुकमल अच्छी लगती है लोग मुझसे पूछते हैं वो कितनी अच्छी लगती है तुम पर मेरी साहिरियां सब मुकमल अच्छी लगती है लोग मुझसे पूछते हैं वो कितनी अच्छी लगती है और उसको याद करके हम सराब को हाथ तक नहीं लगाते जबकि सरावियों से जादा अच्छी सराब हमको लगती है उसकी सूरत फिर उसकी सीरत उसका चहरा जैसे राधे की मुरत उसकी सूरत फिर उसकी सीरत उसका चहरा जैसे राधे की मुरत उसकी बाते उससे भी खुबसूरत उसकी जलक अपने चारो तीरत कैसे तुमसे प्यार जताएं ओ जानम कैसे तुमको देखते जाएं ओ जानम कपकपी सी होती है तेरे पास आने पर कैसे तुमको गले लगाएं ओ जानम थंड है सायद इसी लिए तुम कांप रही हो कैसे तेरे ओट भिगाएं ओ जानम एक समंदर ही काफी है इस दुनिया में कैसे तेरे अस्रु गिराएं ओ जानो जब तक जिन्दगी है खुलकर जीओ जीना मरना तो एक सांस की बात है विरासत में मिली है तकलीफ है हमें उनका जाना तो महद इत्फाक की बात है कि प्याले में भरी रंगीन स्तराफ सी लगती हो यह मैंने मतलब कि एक दोस्त की साधियों इसके लिए लिखा था अंकित नाम उसका कि प्याले में भरी रंगीन स्तराफ सी लगती है चांद की हसरत एक हसीन ख्वाफ सी लगती है और ठंड में भी देखकर जिसको पसीना आजाए महतरमा आपकी सच में बावाल जिलकती है और भाई ये अपने लबों पे आते हैं कि तुम क्या जानो महबबत क्या होती है तुम क्या जानो महबबत क्या होती है तुम क्या जानो गाओं की पंगत क्या होती है और चूम कर भी उसके लबो को बस देखते रहते हैं तुम क्या जानो होटो की रंगत क्या होती है कि फड़ा ओनलाइन पर आएके कभी DP चेक करना, कभी status डालना तुम्हारी हर पोश्ट पर दिलवाला reaction बनाना लोग पूछने लगे हैं हमसे क्या क्या करते हैं रहते हो अखिल आजकल इसके करते हैं तुम से आगे तुम संभालना बहुत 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 सुक्राइब